हेलो स्टूडेंट्स, मैं Rohan Sisodiya स्वागत करता हूं आपका गामा चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है रेशियो। परसेंटेज टॉपिक के बाद रेशियो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बट रेशियो का जैसे ही नाम लो स्टूडेंट सब कुछ भूल जाते हैं, और अगर आपका रेशियो वीक रह जाए तो आप लाइफ लॉन्ग स्ट्रगल करते हो quant में, मैथ्स में। तो आज हम रेशियोज को बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे और पूरी कोशिश करूंगा मैं कि इस वीडियो के बाद आपके रेशियो के बेसिक्स हमेशा हमेशा के लिए क्लियर हो जाए। तो देखें हम आज की हमारी आउटलाइन। सबसे पहले हम देखेंगे रेशियो के बेसिक्स, उसके बाद हम देखेंगे की कंसेप्ट्स जो फाउंडेशन है रेशियो की, वो एक बार आपको जब समझ में आ जाएंगे उसके बाद हम लोग कुछ एग्जांपल्स देखेंगे कि रेशियो को अप्लाई कैसे करना है। उसके बाद सबसे एंड में रहेगा आप लोगों के लिए Practice Set. तो चलते हैं हम लोग क्लासरूम में। डियर स्टूडेंट्स, अगर सभी एग्जाम रिलेटेड कंटेंट आप एक ही चैनल पर चाहते हो तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर एग्जाम प्रेप को आप हाई लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप और Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो देखते हैं हम सबसे पहले डेफिनेशन रेशियो की। A ratio is a comparison of two numbers by division. तो कोई भी दो नंबर को अगर हम डिवाइड करें और सिंप्लीफाई करें तो हमें रेशियो मिलता है। जैसे मान लो दो नंबर हैं टेन और ट्वेंटी, ये तो वैल्यूज़ हैं। अगर इनका रेशियो निकालना है तो हम क्या लिखेंगे, टेन अपॉन ट्वेंटी, और इसको जैसे सिंप्लीफाई करेंगे हमें हमारा रेशियो मिल जाएगा। क्या आ जाएगा, वन is to to. तो रेशियो जो होता है, कोई भी नंबर्स को जब हम आपस में डिवाइड करें और उसको जब सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखें that is called ratio. तो यहाँ पे हमारा रेशियो क्या हो जाएगा इस केस में, वन is to to. अब हम देखते हैं concept one, ratios are not values. Ratios और वैल्यूज अलग अलग चीज़ें होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर P और Q का रेशियो है वन is to three, इसका ये मतलब नहीं है कि P की वैल्यू वन है और Q की वैल्यू थ्री है। इसका मतलब यह है कि P is equal to one x, है ना, इस फ्रेमवर्क को हम यूज कर रहे हैं, और Q की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री एक्स। क्योंकि जब तक हमें x की वैल्यू पता नहीं चलेगी ये वेरिएबल की, ये कुछ भी हो सकता है x, y, z, k, ठीक है, जब तक हमें इसकी वैल्यू पता नहीं चलेगी x की, जब तक हम p और q की एक्चुअल वैल्यू नहीं बता सकते। जैसे ही हमें x की वैल्यू पता चल जाएगी वेरिएबल की, हम p और q की वैल्यू निकाल लेंगे। तो आप देखोगे कि अलग अलग x की वैल्यू के लिए अलग अलग p और q की वैल्यू आएगी, बट रेशियो सभी केस में सेम होगा। मान लो x one है, x to है और x ten है। P और Q की वैल्यू हम निकालेंगे। अगर x one है तो यहाँ पे अगर हम वन रखेंगे तो P की वैल्यू भी वन आएगी और Q की कितनी आ जाएगी, थ्री। X अगर टू रखेंगे तो P की वैल्यू हो जाएगी टू और Q की वैल्यू हो जाएगी सिक्स। X अगर टेन रखेंगे तो P की वैल्यू हो जाएगी टेन और Q की हो जाएगी थर्टी। बट आप देखोगे कि सभी केस में P और Q का रेशियो अभी भी वही है, वन is to three. यहाँ पे भी इनको भी सिंप्लीफाई करेंगे तो वन is to three आएगा, इनको भी सिंप्लीफाई करेंगे तो वन is to three ही आएगा।
तो रेशियो सेम है बट वैल्यूज अलग अलग हैं, इसलिए जब तक हमें x की वैल्यू पता नहीं चलती हम p और q की कभी भी एक्चुअल वैल्यू नहीं बता पाएंगे। तो ये कंसेप्ट बहुत अच्छे समझ लेना। अब एक एग्जाम्पल से इसको समझते हैं हम। क्वेश्चन में दिया है कि सैलरी अगर विवेक और मयंक की टू is to three के रेशियो में है और उनकी सैलरी का सम फाइव थाउजेंड है, तो उनकी सैलरी का डिफरेंस निकालना है हमें। तो क्या गिवन है हमें, विवेक is to Mayank की सैलरी का रेशियो क्या है, टू is to three. तो एक्चुअल सैलरी कितनी हो जाएगी विवेक की, टू एक्स, और मयंक की सैलरी कितनी हो जाएगी एक्चुअल, थ्री एक्स। अब क्या सम दिया इनकी सैलरी का, विवेक की सैलरी और मयंक की सैलरी का सम है फाइव थाउजेंड। विवेक की वैल्यू कितनी थी हमारे हिसाब से टू एक्स, मयंक की थी थ्री एक्स, ये हो जाएगा फाइव थाउजेंड। तो फाइव एक्स आ जाएगा फाइव थाउजेंड, तो एक्स निकल के आ जाएगा थाउजेंड। तो विवेक की सैलरी कितनी हो गई अब, एक्स की वैल्यू अगर थाउजेंड रखेंगे तो हो जाएगी two into thousand two thousand, और मयंक की सैलरी कितनी हो जाएगी three into thousand three thousand. पूछा क्या है हमसे, हमें निकालना है डिफरेंस इनकी सैलरी का। तो मयंक की सैलरी और विवेक की सैलरी का डिफरेंस कितना आ जाएगा, three thousand minus two thousand, ये हो जाएगा थाउजेंड। तो थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस है इन दोनों की सैलरी में। ये आ गया हमारा करेक्ट आंसर। इसी क्वेश्चन को एक और क्विकर मेथड से हम कर सकते हैं। विवेक की सैलरी, मयंक की सैलरी, उनका सम और उनका डिफरेंस। तो विवेक की सैलरी आ जाएगी टू, ये भी हम पूरा रेशो में लिख रहे हैं ना, ये हम रेशो में लिख रहे हैं। मयंक की थ्री, सम हो जाएगा फाइव और डिफरेंस कितना हो जाएगा मयंक और विवेक का, three minus two one. But actual में जो वैल्यू थी, एक्चुअल में जो वैल्यू थी वो कितनी थी, इन दोनों की सैलरी का सम कितना था फाइव थाउजेंड, तो वो हम यहाँ लिख देते हैं। तो ये कितने की स्केल आ जाएगी, फाइव थाउजेंड अपॉन क्या करेंगे हम फाइव, तो ये हो जाएगा थाउजेंड। थाउजेंड के हिसाब से डिफरेंस कितना आ जाएगा उनका, हमने तो वन माना था बट थाउजेंड की स्केल है तो उनका डिफरेंस आ जाएगा थाउजेंड। यही हमारा आंसर है। अगर हमसे मयंक की सैलरी पूछ ले वो हो जाएगी थ्री थाउजेंड, और अगर विवेक की सैलरी पूछ ले तो वो हो जाएगी टू थाउजेंड। तो आपसे जो भी पूछ ले वो आप निकाल सकते हो। तो ये एक फास्टर मेथड है क्वेश्चन को करने की। कॉन्सेप्ट सेकंड देखते हैं, different ratios take different variable. तो अगर P और Q का रेशियो है A is to be, तो यहाँ पे हमारे पास हमने क्या लिया, ए एक्स और बी एक्स क्या हो जाएगी हमारी वैल्यूज।
है ना। P और Q की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए एक्स, P की वैल्यू हो जाएगी और Q की वैल्यू हो जाएगी बी एक्स। वहीं पे अगर M और N का रेशियो है C is to D, उस केस में हम नया वेरिएबल ले लेंगे जो हमने यहाँ पे ले लिया है Y। यहाँ पे हम वापस से X repeat नहीं करेंगे, हर रेशियो के लिए हम डिफरेंट वेरिएबल यूज करेंगे। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। तो अगर सैलरी है अमन और बीमल की टू is to three के रेशियो में, तो अमन की सैलरी हो जाएगी एक्चुअल टू एक्स, बीमल की सैलरी हो जाएगी एक्चुअल थ्री एक्स। और चिराग और डेविड का रेशियो है वन is to four, तो चिराग की सैलरी हो जाएगी वन वाई, है ना। मैं वाई भी लिख सकता था पर समझाने के लिए लिख रहा हूँ। और डेविड की सैलरी हो जाएगी फोर वाई। अब क्वेश्चन में हमें अमन और बीमल की सैलरी का एक्चुअल सम दिया हुआ है, तो हम लिख लेते हैं अमन की सैलरी प्लस बीमल की सैलरी कितनी है, एटी थाउजेंड, तो two x plus three x कितना हो जाएगा, एटी थाउजेंड, फाइव एक्स आ जाएगा एटी थाउजेंड, एक्स आ जाएगा सिक्सटीन थाउजेंड। ठीक है, एक्स आ गया तो हम अमन की भी सैलरी निकाल सकते हैं और बीमल की भी। उसी प्रकार से चिराग और डेविड की सैलरी का सम कितना दिया है हमें, वन लाख। तो चिराग की सैलरी प्लस डेविड की सैलरी कितनी है, वन लाख है, तो ये हो जाएगा y plus four y is equal to one lakh, five y हो जाएगा वन लाख, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी थाउजेंड। अब हमसे क्या पूछा है कि बीमल और डेविड की सैलरी का सम कितना है, तो बीमल की सैलरी हम यहाँ निकाल लेंगे, थ्री एक्स थी ये, तो ये कितनी हो जाएगी three into sixteen thousand, x sixteen thousand है, तो ये हो जाएगी फोर्टी एट थाउजेंड। और डेविड की सैलरी कितनी हो जाएगी, फोर वाई, तो ये हो जाएगी फोर इंटू ट्वेंटी थाउजेंड, तो ये हो जाएगी एटी थाउजेंड। तो बीमल और डेविड की सैलरी कितनी हो जाएगी, forty eight thousand plus eighty thousand, ये हो जाएगी one lakh twenty eight thousand. ये आ गया हमारा आंसर। तो लर्निंग क्या है हमारे लिए, ये हमारा पहला रेशो था तो उसके लिए हमने x use किया वेरिएबल, ये हमारा सेकंड रेशो था उसके लिए हमने दूसरा वेरिएबल y use किया। हो सकता है किसी क्वेश्चन में x और y बराबर हो जाए, बट वो हम पहले से अज्यूम नहीं कर सकते, इस चीज़ का आप ध्यान रखना। कॉन्सेप्ट थ्री देखते हैं कि एडिशन कैसे करते हैं जब डिफरेंट रेशोज होते हैं। तो अगर x और y का रेशो है ए is to be, तो x की वैल्यू हम मान लेते हैं a के और y की वैल्यू मान लेते हैं b के। P और q का रेशो है m is to N, तो P की वैल्यू हम मान लेते हैं M और हमारा वेरिएबल हो जाएगा L, और Q की वैल्यू हम मान लेते हैं N और हमारा वेरिएबल अगेन L ही रहेगा। तो यहाँ वेरिएबल लिया है हमने K और दूसरे रेशियो में हमने वेरिएबल लिया है L। अब अगर हमें x plus P करना है तो x plus P क्या हो जाएगा हमारा, A K plus M L। यही चीज़ हमने यहाँ पे दे रखी है। और अगर हमें y plus Q देखना है तो वो क्या हो जाएगा हमारा, B K plus N L। ये रहा। ये कॉन्सेप्ट अगर आपको बहुत अच्छे से क्लियर है तो टफ क्वेश्चंस जो टीयर टू या मेंस में आते हैं आप बहुत अच्छे से हैंडल कर सकते हो। इस टाइप के क्वेश्चंस पे ही उनका बहुत ज़्यादा एम्फेसिस रहता है क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा मिस्टेक करते हैं यहाँ पर। एक एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। तो सैलरी अगर दी हुई है जय और वीरू की, जिसका रेशियो है टू is to three जनवरी में, और जय और वीरू की सैलरी का रेशियो फरवरी में है three is to one. Question ने पूछा है सम क्या होगा जय की सैलरी का जनवरी और फेब में। तो जय और वीरू जनवरी और फेब, तो जय और वीरू की एक्चुअल वैल्यू क्या होगी सैलरी टू एक्स और थ्री एक्स। फेब में क्या हो जाएगी उनकी रेशियो थ्री वाई और वाई। तो नए रेशियो के साथ मैंने वेरिएबल चेंज कर लिया। अब जय की सैलरी का सम पूछा है जनवरी और फेब की मिलाकर, तो वो कितनी हो जाएगी two x plus three y. और अगर हमसे वीरू की सैलरी पूछ लेते हैं जनवरी और फरवरी की, तो वो हो जाती थ्री एक्स प्लस वाई। हो सकता है एक्चुअल क्वेश्चन में वो आपको कोई वैल्यू दे जिससे आप इक्वेट करो इनको, बट कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए इतना काफ़ी है। गलती क्या नहीं करना है जो बच्चे करते हैं, वो जय की टू ले लेंगे जनवरी की और यहाँ से ले लेंगे थ्री और इसको लिख देंगे फाइव। इस टाइप के भी कुछ लोग होते हैं। या फिर वो टू एक्स लिख देंगे इसको और इसको लिख देंगे थ्री एक्स और लिख देंगे फाइव एक्स। ये गलत तरीके हैं, दोनों ही तरीके गलत हैं। और मुझे पता है बहुत लोग जो ये वीडियो देख भी रहे हैं वो ये गलती करते हैं, तो इसको अच्छे से समझ लेना। कॉन्सेप्ट फोर देखते हैं, रेशियोज के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स। तो पहला पॉइंट बोल रहा है कि जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट होने चाहिए दो क्वांटिटीज़ की रेशियो में वो सेम होना चाहिए। मतलब अगर यहाँ लिखा है हमने एट के जी और नीचे लिखा है टू, तो वो कभी ग्राम नहीं होगा, वो क्या रहेगा के जी। यूनिट सेम होना चाहिए, ठीक है। फिर रेशियो क्या बताता है हमें कि एक क्वांटिटी दूसरी क्वांटिटी का कितने टाइम्स है, तो वो कितना हो जाएगा यहाँ पे अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा फोर is to one, ये रेशियो आ गया हमारा। फिर थर्ड पॉइंट क्या बता रहा है कि रेशियो की वैल्यू बदलती नहीं है अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को हम मल्टीप्लाई करें या डिवाइड करें सेम क्वांटिटी से। जैसे फोर को अगर मैं ऊपर भी टू से इंटू करूं और नीचे भी मल्टीप्लाई करूँ टू से तो हमारे रेशियो में कोई चेंज नहीं आएगा, ये वापस कट जाएंगे और फोर is to one ही आएगा। उसी प्रकार अगर मैं फोर को डिवाइड करूँ टू से और वन को डिवाइड करूँ टू से तो भी हमारे आंसर में कोई चेंज नहीं आएगा, ये वापस वही बन जाएगा। क्या आ जाएगा वापस ratio four is to one. तो ये है हमारा पॉइंट नंबर थ्री। तो ये तीनों चीज़ें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। फिर चलते हैं कॉन्सेप्ट फिफ्थ पे कि अगर कोई भी टोटल क्वांटिटी को हम पार्ट्स में तोड़ें ए is to be के फॉर्म में, तो वो क्वांटिटी हम कैसे निकाल सकते हैं, तो उसके लिए फॉर्मूला है। अब ये क्वेश्चन दिया है, इससे समझते हैं। एक बैग में ब्लू और रेड बॉल टोटल है फोर्टी फोर और उनका रेशियो है सेवन is to four. तो पूछा है कि ब्लू और रेड बॉल कितनी है। तो इस टेक्निक से हम ब्लू बॉल कैसे निकालेंगे, seven upon seven plus four into total कितनी है फोर्टी फोर, ये आ जाएगा ट्वेंटी एट। और रेड बॉल हो जाएंगी four upon seven plus four into forty four, ये आ जाएंगी सिक्सटीन। तो इस तरीके से इस फॉर्मूले को यूज़ करके हम एक्चुअल वैल्यूज़ निकाल सकते हैं अगर हमें रेशियो दिया और सम दिया हो तो। इसको करने का एक और तरीका है, तो blue ball red ball total ratio के फॉर्म में है ये सेवन, फोर और इलेवन, बट ये जो इलेवन हमने रेशियो के फॉर्म में लिया है इसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी है क्वेश्चन के हिसाब से फोर्टी फोर। तो जब फोर्टी फोर अपॉन इलेवन करेंगे तो ये फैक्टर कितना आ जाएगा फोर का। तो रेड बॉल कितनी हो जाएंगी सिक्सटीन और ब्लू बॉल कितनी हो जाएंगी ट्वेंटी एट। इसी को करने का एक और स्टैंडर्ड तरीका, ब्लू प्लस रेड बॉल है फोर्टी फोर, ब्लू बॉल हो जाएंगी सेवन एक्स, रेड हो जाएंगी फोर एक्स और कितनी है ये forty four, eleven x आ जाएगा फोर्टी फोर, एक्स आ गया हमारा इलेवन, सॉरी एक्स आ जाएगा हमारा फोर। तो ब्लू बॉल कितनी हो जाएंगी सेवन एक्स के हिसाब से हो जाएंगी ट्वेंटी एट और रेड बॉल हो जाएंगी फोर एक्स के हिसाब से सिक्सटीन। तो तीन तीन तरीके देख लिए आपने, जो भी आपको कंफर्टेबल लगे आप उसको यूज़ कर सकते हो, बट आपको बेसिक्स अच्छे से समझ में आना चाहिए कि ये हो क्या रहा है और क्यों हो रहा है। कॉन्सेप्ट सिक्स देखते हैं। यह है स्केलिंग मेथड पे बेस्ड, ये बहुत हेल्पफुल होती है क्वेश्चंस को फास्ट करने में। तो मान लो ए और बी का रेशियो हमें दिया है वन is to to और बी और सी का रेशियो दिया है थ्री is to four, और हमसे क्वेश्चन में पूछ ले कि ए बी सी का आपस में रेशियो क्या है तीनों का, तब हम ये मेथड यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से हम लिखेंगे, ये वन is to to है, ए is to be और बी is to सी है थ्री is to four. अब बी की जो वैल्यू है ये कॉमन वैल्यू है। अगर वैल्यू की बात करें, है ना, रेशियो की नहीं, अगर वैल्यू की बात करें तो बी की तो एक ही वैल्यू होगी, पर यहाँ हमें दो दिख रही है रेशियो के फॉर्म में, तो हम इसको करेंगे एल सी एम लेके सॉल्व। तो ये आ जाएगा टू और थ्री का एल सी एम सिक्स, तो टू में आप क्या इंटू करोगे कि सिक्स आएगा, तो इस पूरी रो में आप इंटू करोगे थ्री, है ना, टू थ्री ज़ा सिक्स। और थ्री में क्या इंटू करोगे कि सिक्स आएगा, तो इस पूरी रो में आप इंटू करोगे टू, तो ये जब फोर इंटू टू करोगे तो आ जाएगा एट, और थ्री इंटू वन करोगे तो ये आ जाएगा थ्री। तो A is to B is to C कितना हो गया हमारा, three is to six is to eight. ये हमारा रेशियो आ गया तीनों का। इसी का एक और वेरिएंट है, वो भी देखते हैं। अगर ए और बी का रेशियो दिया है वन is to to और ए और सी का रेशियो दिया है थ्री is to four, तो कैसे निकालेंगे? अगेन कॉमन टर्म क्या है हमारी, ए है, ए की दो वैल्यू तो हो नहीं सकती है ना, तो इसका एल सी एम लो वन और थ्री का, ये आ जाएगा थ्री। तो वन वाली रो में क्या इंटू करेंगे, थ्री, तो थ्री आ जाएगा, और थ्री में क्या इंटू करेंगे, वन इंटू करेंगे तो थ्री आ जाएगा। तो थ्री का जब आप टू में इंटू करोगे तो यहाँ आ जाएगा सिक्स, और वन का जब आप फोर में इंटू करोगे तो ये आ जाएगा फोर। तो क्या रेशियो हो गया हमारा, A is to B is to C, three is to six is to four. फिर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखते हैं, अगर चार टर्म आ जाए तो कैसे करना है। तो ए is to be का रेशियो दिया है हमें one is to two, B is to C का रेशियो दिया है थ्री is to four, और सी is to D का रेशियो दिया है टू is to three. इन चारों का अगर हमें निकालना हो रेशियो आपस में तो देखते हैं। तो दो टेक्निक से कर सकते हैं। ये पहली टेक्निक है, टू फोर थ्री का इंटू कर दो twenty four, one three two का इंटू कर दो ये यहाँ लिख दो, फिर टू थ्री और टू का इंटू कर दो ये यहाँ लिख दो, और टू फोर और टू का इंटू कर दो वो यहाँ लिख दो, और फिर इन सभी को सिंप्लीफाई कर लो। तो टू से जब इनको कैंसिल करेंगे तो क्या आएगा, three is to six is to eight is to twelve, ये हमारा रेशियो आ गया। एक और टेक्निक है, ये वन is to to है, ये थ्री is to four है। तो पहले तो तीन टर्म्स का रेशियो निकाल लो, तो ये हमने निकाला था पिछले क्वेश्चन में, ये आ जाएगा three is to six is to eight. अब डी को भी ऐड कर दो, जो रेशियो था two is to three C और डी का। अब हमें पता है सी की दो वैल्यूज़ तो है नहीं, एक ही वैल्यू है, तो इसका एल सी एम ले लो, ये आ जाएगा एट। एट में क्या इंटू करेंगे, वन, तो इस पूरी रो में वन इंटू होगा, और टू में क्या इंटू करेंगे कि एट आ जाए, फोर, इस पूरी रो में फोर इंटू होगा, तो फोर इंटू थ्री हो जाएगा ट्वेल्व, वन इंटू सिक्स हो जाएगा सिक्स, और वन इंटू थ्री हो जाएगा थ्री। अगेन आपका आंसर आ गया three is to six is to eight is to twelve, चारों का रेशो। जो भी मेथड आपको कन्वीनियंट लगे उससे आप ये कर सकते हो। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो नंबर्स दिए जिनका रेशियो है सेवन is to eleven, तो एक्चुअल वैल्यू क्या हो जाएगी, सेवन एक्स, और नंबर टू हो जाएगा इलेवन एक्स। यही हमने सीखा है आज कि रेशियोज और वैल्यूज अलग अलग चीज़ें होती हैं। अब बोल रहे हैं कि अगर सेवन ऐड किया जाए इन दोनों ही नंबर में तो नया रेशियो हो जाता है टू is to three. तो ये हमारा पहला नंबर है, इसमें अगर सेवन जोड़ें और अगर सेकंड नंबर में सेवन जोड़ें तो नया रेशियो हो जाता है टू is to three. यही बोल रहा है क्वेश्चन। तो ये था seven x plus seven upon eleven x plus seven is equal to two by three. तो ये आ जाएगा twenty one x, cross multiplication होगा ताकि आप कंफ्यूज नहीं हो। Twenty one x plus twenty one is equal to twenty two x plus fourteen, तो x हो जाएगा सेवन। पूछा है कि नंबर्स क्या हैं, तो एन वन जो था सेवन एक्स ये हो जाएगा seven into seven forty nine, N two जो था इलेवन एक्स ये हो जाएगा eleven into seven seventy seven. तो ये दोनों नंबर्स आ गए हमारे। इस क्वेश्चन को करने की एक और टेक्निक है जो बहुत फास्ट करती है क्वेश्चन को, ट्रिक भी बोल सकते हो आप, बट ये सही जगह नहीं है बताने की। अभी मैं सिर्फ बेसिक्स पे फोकस करूंगा, वो हम बाद में देखेंगे। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। दो नंबर से उनका रेशियो है थ्री is to four, तो नंबर वन की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री एक्स, नंबर टू की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर एक्स। और क्या बोला है, इन दोनों ही नंबर का एल सी एम है वन एट्टी। हमारे हिसाब से एल सी एम क्या आएगा, एल सी एम होता है जो दोनों ही नंबर का सब कुछ अपने अंदर रखे, है ना। तो इधर से थ्री आ जाएगा, इधर से फोर आ जाएगा, और x तो दोनों में ही कॉमन है तो यहाँ से सिर्फ x आएगा। तो ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व एक्स। तो जो हमारे हिसाब से ट्वेल्व एक्स है उसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी दी है क्वेश्चन में, उसकी वैल्यू दी है क्वेश्चन में वन एट्टी, तो x की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन। तो नंबर्स हमें निकालने हैं, तो नंबर वन क्या हो जाएगा थ्री एक्स है ये, तो ये हो जाएगा three into fifteen forty five. और नंबर टू क्या हो जाएगा फोर एक्स है ये, फोर इंटू फिफ्टीन सिक्सटी। तो ये दोनों नंबर आ गए हमारे। क्वेश्चन थर्ड देखते हैं। बॉयज़ और गर्ल्स का रेशियो है एट is to three, तो बॉयज़ की वैल्यू कितनी हो जाएगी एट एक्स, गर्ल्स की वैल्यू हो जाएगी थ्री एक्स। फिर क्वेश्चन में बोला है कि टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स जो है वो थ्री सेवेंटी फाइव है, तो गर्ल्स कितनी है थ्री सेवेंटी फाइव, और हमारे हिसाब से वैल्यू कितनी थी थ्री एक्स। इनको इक्वेट कर देंगे तो हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। एक्स की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी वन ट्वेंटी फाइव। एक्स की वैल्यू अगर आ गई तो हम बॉयज़ भी निकाल सकते हैं। बॉयज़ कितने थे एट एक्स, तो eight into one twenty five कितने हो जाएंगे बॉयज़ थाउजेंड। बॉयज़ आ गए हमारे पास। इसी क्वेश्चन को करने का एक और तरीका जो मैं आपको बता चुका हूँ, बॉयज़ गर्ल्स और टोटल। बॉयज़ थे एट रेशियो स्केल में, गर्ल थी तीन, टोटल पार्ट्स कितने हो जाएंगे इलेवन। बट गर्ल्स की वैल्यू कितनी थी actual three seventy five, three seventy five by three करेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव आएगा। वन ट्वेंटी फाइव की स्केल से हम बॉयज़ भी निकाल सकते हैं।
थाउजेंड। और अगर आपसे टोटल पूछ ले तो टोटल भी आप निकाल सकते हो one three seven five. Question number four देखते हैं। एक्स टू वाई का रेशियो दिया थ्री टू फोर, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री। अब यहाँ हम के लेंगे है ना, क्योंकि एक्स तो ऑलरेडी टेकन है, तो हम वेरिएबल क्या लेंगे थ्री के। कई स्टूडेंट्स थ्री एक्स ले लेते हैं और फिर क्वेश्चन गलत हो जाता है। और वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी फोर के, है ना। ये वैल्यूज आ गई अब हमारे पास। अब निकालना क्या है हमें, three x plus four y upon five x plus six y. X की वैल्यू तो हमें पता है ये रही, और y की वैल्यू ये रही, ये हम इंसर्ट कर देते हैं यहाँ पे, और ये हो जाएगी four k upon five into three k plus six into four k, तो ये हो जाएगी nine k plus sixteen k upon fifteen k plus twenty four k, ये हो जाएगी twenty five k upon thirty nine k. K से के कट जाएगा, आंसर आ जाएगा twenty five is to thirty nine. ये हमने बिल्कुल बेसिक मेथड से देखा है। अब कई स्टूडेंट्स बोलेंगे सर आप तो एक्स की वैल्यू थ्री रख देते और वाई की वैल्यू फोर रख देते तो भी आंसर आ जाता। बिल्कुल आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे डिवीजन है, इस क्वेश्चन में आ जाएगा। बट अगर कंसेप्ट की बात करोगे तो कई ऐसे क्वेश्चन आएंगे जब डिवीजन नहीं होगा और एडिशन होगा और आप उलझ जाओगे। वो भी हम आने वाले वीडियोज़ में उस टाइप के क्वेश्चंस भी देखेंगे। तो बेसिक्स को हमेशा ध्यान रखो। इसके बाद आप लोगों के लिए है Practice Set. तो जो जो हमने सीखा है अब आपको इनको अप्लाई करना है और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि आपके आंसर्स क्या हैं। इसी के साथ हमने रेशियो के जो इंपॉर्टेंट basic concepts हैं सब कवर कर लिए। तो आज का अपना कोट देखते हैं। The only person you must compete with is yourself. आपको हमेशा सिर्फ खुद से compete करना चाहिए, क्योंकि दुनिया में इतने लोग हैं, अगर हर किसी से compete करने जाओगे तो आपकी उम्र निकल जाएगी, इसका तो कोई एंड नहीं है। हाँ, और एक और चीज़, हर इंसान का बैकग्राउंड भी डिफरेंट है, तो अगर हम उनसे अपने आप को कंपेयर करेंगे तो ये बहुत ही अनफेयर रहेगा। बट हम हमेशा अपने आप से खुद को कंपेयर कर सकते हैं और देख सकते हैं कि हमने कहाँ से स्टार्ट किया था और आज हम कहाँ हैं। इस तरीके से हम इम्प्रूव भी करते जाएंगे और सेटिस्फाइड भी रहेंगे। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। Thank you. तो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलता रहे जो हेल्प करे आपको आपकी Exam Prep में, तो सर्कल में जो गामा का लोगो दिख रहा है उसको क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.